गुजरात के गिर सोमनाथ में बीती रात लगातार हो रही बारिश और तेज हवाओं की वजह से 13 से 15 बोटों के समुद्र में डूबने की आशंका है। बोट पर कई मछुआरे भी सवार थे। मिली जानकारी के अनुसार उस वक्त नाव में सवार 8 से 10 मछुआरे अब तक लापता हैं। आपको बता दें, कल से ही खराब हो रहे मौसम को देखते हुए विभाग ने मछुआरों को समुद्र में नहीं जाने की चेतावनी दी थी। आपको बता दें कि महाराष्ट्र और गुजरात के तटीय इलाकों में कल से ही लगातार बारिश हो रही है और आईएमडी के अनुसार आने वाले 48 घंटे में यहां भारी बारिश भी हो सकती है। इसके साथ मछुआरों के लिए भी 5 दिन की चेतावनी जारी की गई है। वहीं उड़ीसा और आंध्र प्रदेश पर भी चक्रवाती तूफान जवाद का साया मंडरा रहा है। ऐसे में अहमदाबाद में आईएमडी के क्षेत्रीय निदेशक मनोरमा मोहंती ने कहा है कि गुजरात में 30 नवंबर से बारिश शुरू हो जाएगी। इसके साथ ही 30 नवंबर से 2 दिसंबर तक के लिए मछुआरों को उत्तर और दक्षिण गुजरात तट के लिए चेतावनी जारी की गई है। तो ऐसे में तस्वीरें आप देख सकते हैं कि किस तरह से तूफान की वजह से 15 नावें तो डूब चुकी हैं और शहर में किस तरह के हालात बने हुए हैं, पानी कितना ज्यादा जो है वो भर गया है और इससे लोगों को तमाम परेशानियां हो रही हैं। तो चलिए इसी पर एक बार फिर से हमारे संवाददाता प्रणव सिंह राजपूत हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। प्रणव, गुजरात की बात की जाए, जिस तरह से तूफान और बारिश की वजह से हालात खराब हो गए हैं, अभी कैसी स्थिति वहां पर बनी हुई है? प्रणव, आपकी आवाज मुझ तक नहीं पहुंच पा रही है।
हेलो हेलो,
जी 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 प्रणव बोलिए, अब आ रही है आपके पास।
आवाज आ रही है ना? हाँ, जिस तरह से मौसम विभाग के द्वारा अलर्ट किया गया था गुजरात में जो समुद्र किनारे थे उनके जो आसपास में जो नाव वाले थे, जो मछुआरे थे, उनको अलर्ट किया गया था।
जी
फिर भी वो लोग 10 से 15 बोट लेके समुद्र में गए थे मच्छी लेने के लिए। लेकिन फिर रात को जो तूफान आया उसके अंदर, वो तूफान के अंदर जो मछुआरे थे वो लापता हो गए हैं और उनको ढूंढने के लिए जो गुजरात की जो नेवी है और गुजरात सरकार की ओर से आदेश दिए गए हैं, सभी जो कलेक्टर है, कलेक्टर को भी बोला गया है कि जितना जल्दी हो सके वो मछुआरों को ढूंढ के निकाले। लेकिन फिर भी अलर्ट होने के बावजूद भी ये लोग अंदर समुद्र के अंदर खेलने गए थे तो वो लापता हो गए थे।
जी
और अभी जो भारी नुकसान हुआ है, जो सूखी मछलियां थी वहां पे लाखों की रुपीस के तादाद में, वो पूरे नष्ट हो चुकी है और काफी नुकसान। और दूसरी बात की जाए तो वहाँ के जो किसान है उन्होंने काफी सारे फ्रूट भी वहाँ पे फसल उगाई थी और काफी सारी जो मूंगफली आती है, गेहूं आती है, सभी जो फसल थी वो भी काफी लाखों की संख्या में नुकसान वहां पे देखने को मिल रहा है।
बिल्कुल प्रणव, और देखिए जो लापता मछुआरे बताए जा रहे हैं, 8 से 10 की संख्या बताई जा रही है, क्या अभी तक उनका कुछ पता लग पाया है? और 15 जो बोटें, जो नावें बह गई थी, जो गायब हैं, उनके बारे में कोई जानकारी अब तक मिल पाई है?
अब तक अभी कोई भी औपचारिक वो मालूम नहीं हुआ कि वो मछुआरे को ढूंढ पाए, क्योंकि नेवी लगातार उनको ढूंढने की कोशिश कर रही है। लेकिन जो समुद्र की जो लहरें हैं काफी तेज रफ्तार से उछल रही है और काफी समुद्र में जो तूफान की जो बताया जाए तो तूफान काफी है। इसके बारे में जो लगातार अंदर जाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अंदर जाने में भी काफी खतरा है। लेकिन वो खतरे के अंदर भी हमारी जो नेवी है वो काफी उनको ढूंढने की कोशिश कर रही है। जितनी जल्दी हो सके उनको लगातार ढूंढ के उनको बाहर निकालने की कोशिश करेंगे।
बिल्कुल प्रणव, और देखिए लगातार मौसम विभाग की तरफ से भी अलर्ट जारी किया गया है और ऐसे में 48 घंटे के लिए भी भारी बारिश हो सकती है, ये अलर्ट भी जारी किया गया है। साथ ही आपको बता दें कि 5 दिन के लिए चेतावनी मछुआरों को दी गई है। तो क्या समुद्र के किनारे से सभी मछुआरों को हटा लिया गया है?
जी हाँ, अभी जो ये जो घटना हुई है वो ऊना नवा बंदर की है। जो ऊना में आया हुआ नवा बंदर है, वहाँ पे जो कलेक्टर के आदेश हो गए हैं कि भाई अभी जितने भी वहाँ पे मछुआरे हैं या लोकल स्थानिक वहाँ पे जो रह रहे हैं जो लोग, उनको वहाँ से हटाया गया है, क्योंकि लगातार 5 दिन यहाँ पे बारिश होने वाली है और अभी जो बारिश है वो तो स्टार्ट ही है और समुद्र का जो तूफान है वो लगातार थोड़ा थोड़ा बढ़ता जा रहा है।
बिल्कुल, अगर प्रणव देखिए तो समुद्री इलाके की और आसपास की बात हो गई, लेकिन अगर शहरी इलाके की बात की जाए तो वहां स्थिति अभी कैसी बनी हुई है?
जी हाँ, जिस प्रकार से शहरी, आपको शहरी को बात करूँ तो जो गांव है वहाँ पे जो इतने सिटी नहीं है लेकिन गांव है, गांव के अंदर जो समुद्र का पानी था और रात को पूरा बारिश का भी पानी और समुद्र का पानी लहरों से अंदर घुस चुका है और काफी जो कीचड़ बोला जाता है, जो मकानों के आसपास में जो कीचड़ लगा गया है, इसके हिसाब से गंदगी भी बढ़ गई है और जो रोग प्रतिकारक जो है वो रोग भी बढ़ने की संभावना है। जिस प्रकार से कोरोना तो चल ही रहा है और काफी, लेकिन कलेक्टर वहां से जो मेडिकल डिपार्टमेंट की ओर से काफी सावचेती बरती जा रही है और लोगों को कह रहे हैं कि घर से बाहर मत निकलिए और जो तुरंत ही कुछ भी आपको लग रहा है कि कुछ मुझे बीमारी हो रही है तो तुरंत ही दवाई तुरंत ही ले लीजिए और अपनी सावचेती बरते।
चलिए ठीक है प्रणव, आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए। तो ऐसे में लगातार तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं और जानकारी भी हमारे संवाददाता प्रणव सिंह राजपूत ने आप तक पहुंचाई कि किस तरह से हालात वहां पर अभी अहमदाबाद गुजरात में बने हुए हैं। दरअसल बीती रात तूफान की वजह से 15 नावें डूब चुकी थी, जिससे आपको बता दें 8 से 10 मछुआरों के गायब होने की भी आशंका जताई गई थी।